आजकल की जो राजनीती इस समय हम देख रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन इस्ट्रेंट वाली राजनीती मुझे लगती है थोड़ा कुछ सचाए भी होती है लेकिन इस इलेक्शन को सामने रखके कुछ ज्यादा ही हो रही है जो कि नहीं होने चाहिए किसी भी देश से टक्रा आम जो रड़ाई बोलते हैं आप होता रहता है कभी कभी लेकिन कभी कभी पोजिशन यह भी हो जाती है कि आप बहर मुझे मार वो नहीं होना चाहिए वार को कोई लाइक नहीं करता कहीं भी किसी भी जगा है दुनिया में और उसे कोई फाइदा भी नहीं है शिंग साब बात बतेए इमरान जी ने कहा था अभी कि पाकिस्तान को जो अपने प्रधार मंतरी है उन्होंने कहा था कि हम लोग राजनीती लड़ाई नहीं चाहते हैं तो क्या वाके में उन्होंने इस तरीके का जो भारत दिखा रहा है मीडिया कि उन्होंने हतियार डाल दिये और लड़ना नीचाते जुग गए तो क्या इस तरीके का दिखाना चाहिए और अगर वार से क्या दौनों देशों को फैदा होगा नुकसान होगा उसके बारे में भ मुरान खान के जो वक्तव्य है, जो आया है, हमको भूरना नहीं चाहिए 1962-65-71, कभी भी दुस्मत को कम आकना, अपने आप पर दोका देना है, पाकिस्तान बेसक छोटा देश है, उस छोटा देश होने के नाते, उसके पास जो साधन है, लड़ाई के, तो किसी भी कीमत में कम नहीं है, और किसी भी दुस्मत देश को, उसके लिए हम हैं, हमारे लिए वो हैं, कम तर आक हैं, यह अपनी गर्ती होगी, अच्छा, शिंग साव, यह बताईए, कि आपने जो इसको दुस्मन देश कहा है, यह भारत ने इसको दुस्मन देश कब डिकलेर किया, या दुस्मन देश डिकलेर करने की किसी देश को क्या तरीका, क्या प्रंपरा, क्या नियम होते हैं? भारत में जो दुस्मन डेक्लेयर की बात है वो महज एक सांपड़ता एक बेस के उपर डिपेंड करती है। हिंदू-मुसलिम देश का जो बात करके एक दूसरे को दुस्मन भोसित कर देना यह अपना आप में देश के उपर लागू हो जाती है। अभी देशों के बीच ही नहीं, मैं तो यहां तक कहूँगा कि अपने देश भारत में भी जो भी राजरेंतिक पार्टियां हैं या जो सत्ता में हैं वो भी एक कोशिश करती हैं कि यहां यह दो संपर्दा हिंदू-मुसलिम को लड़ा के अपना अपना उलू सिदा करें। सिंग साब एक बात बताईए, मुसलिम या जो अधिकतर आतंकवादी माना जाता है वो एक चहरे से माना जाता है जिसे मुसलिम समाज कहा जाता है, जिसकी डाड़ी होती है, सिर्फे टोपी होती है, जबकि अभी जो 40 जवान मारे गए थे वो एक हिंदू और शर्मा परिव सकते, आतंकवाद अपने आप में एक मजव है, वो हिंदू में भी है, मुसल्मानों में भी है, वो हर कमिल्टी हर सम्परदाय में है, और में सवाल ये होता है कि आतंकवादी बनता क्यों है, इस पर कभी किसी ने विचार किया होगा, तो आपको नजर आएगा कि तभी बनता है जब उसकी जो एक आजादी है जो उसके आकांग्चा है देश में जीने की उसकी जो डेली नीट की चीजे हैं जब उसमें कहीं खरलग पड़ता है या उसके उपर एक इंजस्टिस होता है नहीं चीज अन्याय और अत्याचाए तब उस आदमी की संवेदनाय ज पनना चाहते है годा है हालात पेदा टैजाते है कि लोग आतंकवादी बने ले अडिपैंट करता है उस देश के उपर आतंकवादी न करता है में उसके लिए उनुनने कुशिश करनी पडेगी उसके लिए उनको साधन इंच उठानी पड़ेंगों जो इस देश में नहीं हो कर दो